नमस्कार दोस्तों, पर फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं जो मैच कवर करने वाले हैं एशिया टी ट्वेंटी अफ्रीका का चौथा मैच है जो कि दोस्तों पे खेला जाएगा। MAL vs KEN teams के बीच डीप एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप प्रेजेंट को। दोनों टीमों के एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इसी वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो अपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पे क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक और करना करें तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। इक्कीस हज़ार पाँच सौ के आसपास सब्सक्राइबर होंगे। वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों बात करते हैं मैच की, तो मैच अब से कुछ देर बाद शाम में पाँच बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है Willowmoore Park Benoni South Africa के अंदर मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैं कि विकेट की, तो यहाँ का जो विकेट होता है ओवरऑल बैलेंस होता है। और दोस्तों इस वेन्यू का जो टी ट्वेंटी के अंदर एवरेज स्कोर है वो एक सौ चालीस से एक सौ साठ के बीच रहा है। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं MAL टीम्स की। तो इस टीम ने अब तक इस टूर्नामेंट में एक मैच खेला है जो कि कल खेला गया था। पहले मैच टीम अपना जीत के आ रही। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे डो, डोनेक्स कंसोंको, उनके साथ ओपन करने आएंगे गिफ्ट कंसोंको। बात करें दोस्तों हम डोनेक्स की राइट हैंड बैट्समैन है। लास्ट गेम में उन्होंने चार रन का स्कोर किया। इस सीरीज से पहले तेरह टी ट्वेंटी मैच के अंदर उन्होंने एक सौ अट्ठासी रन किए थे अठारह की ओर से। पार्ट टाइम बॉलिंग भी करना जानते हैं, लेकिन टीम ने एज ए बैट्समैन ही नहीं खिलाया था, बॉलिंग नहीं मिली थी। लेकिन एज ए प्लेयर आप लेना चाहो ले सकते हो, ठीक ठाक से भी रहेंगी। बॉलिंग करने के चांसेस तो नहीं रहेंगे, लगभग कम, बहुत कम रहेंगे, लेकिन हाँ बैटिंग से आपको जरूर आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। इनके साथ ओपन करने आएंगे गिफ्ट कंसोंको, राइट हैंड बैट्समैन ये भी हैं, ये भी पार्ट टाइम ही बॉलर हैं। लास्ट गेम में उन्होंने सत्रह रन किए, लास्ट मैच में काफ़ी अच्छे टच में लग रहे थे। और दोस्तों यदि आप इनका स्टैट्स देखेंगे ओवरऑल तो इस सीरीज से पहले ग्यारह मैच के अंदर इन्होंने एक सौ नौ रन किए थे पंद्रह की ओर से। ठीक ठाक से बल्लेबाज हैं, बीस पच्चीस कभी भी कर सकते हैं। तो एज अ प्लेयर आप इन दोनों में से किसी एक को अपनी टीम में जरूर रख सकते हो, क्योंकि दोनों ही आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे Sami Sohail, right hand batsman, medium pace bowler, इस टीम के सबसे टैलेंटेड ऑलराउंडर है। लास्ट गेम में दोस्तों अट्ठाईस रन किए, not out, चार ओवर की बॉलिंग कराई, विकेट नहीं मिला था। अभी यदि आप इस सीरीज से पहले का देखेंगे इनका स्टेट्स तो तेरह गेम के अंदर तीन सौ बारह रन इनके नाम थे और बीस विकेट थे। बॉलिंग कराई, विकेट नहीं मिला, वो बात अलग है, लेकिन रिकॉर्ड जबरदस्त है। आज फिर से अपने कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। हालांकि सामने इनकी मजबूत टीम रहेगी आज। आज तो लगभग इस टीम का हारना तय है, लेकिन हाँ समी सोहेल जैसे प्लेयर अच्छा कर सकते हैं केन्या के अगेंस्ट भी, तो आप इनको सीवीसी ट्राई कर सकते हो। टू डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे Moazzam Begg, right hand batsman, off break bowling करते हैं। लास्ट गेम में चार ओवर की बॉलिंग कराई, दो विकेट निकाले। बैटिंग से कुछ खास नहीं कर पाए, सिर्फ छः रन का योगदान दिया, लेकिन बैटिंग से उन्होंने कभी उतना अच्छा नहीं करा। अपने यदि आप इनका स्टैट्स देखेंगे इस सीरीज से पहले तो तेरह गेम के अंदर उन्होंने सिर्फ छियासी रन किए थे, लेकिन तेरह गेम में इनके नाम पच्चीस विकेट थे, जस्ट डबल था। और कल भी इसीलिए हमने इनको वाइस कैप्टन करा हुआ था और दो विकेट निकाल के अच्छा पॉइंट दिया। तो आज भी आप सी बी सी जी एल के अंदर ट्राई कर सकते हो। यदि केन्या के कोई विकेट निकाल सकता है तो है मोजम बेग के कोई अच्छे विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर हैं। बात करें दोस्तों डैनियल जेखेल की, right hand batsman, medium pace bowler.
कल भी मैंने क्लियर किया था, कल बहुत कम सिलेक्शन था, ये बंदा हमारे पास था, तीन विकेट निकाले। कल मैंने सीधे सीधे बोला था डेनियल जकील को जीएल में कैप्टन जरूर बनाएगा। स्पेशली कल भी मैंने ये लिखा था कि जिम्बाब्वे के अंदर ये बंदा टी ट्वेंटी खेला हुआ है। अब जो बंदा जिम्बाब्वे एक अच्छा टीम है, जिस हिसाब से ये लोग खेले हैं तो इनसे तो बहुत ज़्यादा बेहतर टीम है, तो वहाँ पे जो बंदा क्रिकेट खेला है तो निश्चित तौर में यहाँ पे बहुत अच्छा करेगा। तो डेनियल जकील ने वैसा सिद्ध भी किया, कल तीन विकेट निकाले। स्टैट्स में मत जाइएगा, इस सीरीज से पहले बारह गेम में सिर्फ आठ ही विकेट थे, लेकिन ये डिपेंड करता है बंदा किसके अंगेज खेला है। तो डेनियल जकील आज फिर से इंपॉर्टेंट रहेगा, बॉल फर्स्ट होता है तो जीएल में आप, आप आज जीएल में सीबीसी मत करिएगा। उसका रीजन क्या है ये भी देखना पड़ता है कि सामने किस टाइप की बैटिंग यूनिट है। तो सामने इस बार केन्या मजबूत है, तो इस टीम के बॉलर्स में आज आपने कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रखने हैं, ये भी मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। जेट अंबिका को सेम हाल है, बैटिंग आई नहीं, बॉलिंग मिला नहीं, आप छोड़ सकते हो। माइकल मवावाड़ी का भी सेम हाल है, इनको भी बैटिंग बॉलिंग कुछ मिला नहीं था, एवरेज ऑलराउंडर भी हैं। चिसोमन चेटे का तो हमेशा ही रहता है, लास्ट गेम में बैटिंग नहीं मिली, इस सीरीज से पहले आठ मैच खेले थे, आठ के आठों मैच में एक भी रन नहीं बनाए थे, तो इनका तो लगभग पहले से ही कंफर्म था कि बैटिंग नहीं आएगी। बात करें दोस्तों ब्लेसिंग्स पोंडानी की, ये राइट हैंड बैट्समैन है, मीडियम पेस बॉलिंग करते हैं। लास्ट गेम में पूरे चार ओवर इनसे करवाए गए थे लेकिन विकेट नहीं मिला। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यदि इस टीम का बॉल फर्स्ट होता है तो आप ब्लेसिंग्स पोंडानी को ले सकते हो, लेकिन बॉल सेकंड हो तो फिर मत लीजिएगा, क्योंकि बॉल सेकंड होगा तो पता नहीं सामने वाली टीम को कितना टारगेट मिलेगा, तो इसलिए फिर उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। नीचे देखें दोस्तों माइक चोमाई, इनको आप ट्राई कर सकते हो। लास्ट गेम भी तीन विकेट निकाले और ये प्लेयर आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेगा जो कि बतौर बॉलर खेलेगा, अब तो आपको छोड़ दीजिएगा। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस है MAL का, expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों बेंच में इनके कुछ प्लेयर हैं, ये लोग शायद इस मैच में खेलते हुए ना नजर आएँ। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है केन्या की। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं जो आपको फाइनल टीम मिलेगा, जो हमारा फाइनल अपडेट मिलेगा वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पे क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से आप जुड़ जाएँ। दोस्तों इस, इस टीम की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे कॉलिंस ओबिया, उनके साथ ओपन करने आएंगे सुखदीप सिंह। बात करें दोस्तों कॉलिंस ओबिया की राइट हैंड बैट्समैन है, लेग स्पिन करते हैं, लेग ब्रेक बॉलर है। छियालीस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच के अंदर उन्होंने नौ सौ छः रन किए हुए हैं, पच्चीस की ओवर से और पच्चीस विकेट इनके नाम है। बॉलिंग ठीक ठाक करते हैं, दो से तीन ओवर के आसपास अब इनसे बॉलिंग से देखेंगे, प्लस आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे तो कैप्टन वाइस कैप्टन के आपके लिए बड़ी ऑप्शन रहने वाले हैं। इनके साथ ओपन करते हुए दिखेंगे सुखदीप सिंह, जो कि रिसेंटली ओपन कर रहे थे, हालांकि विकेट कीपिंग सेक्शन में मेंशन है, पार्ट टाइम बॉलिंग करना भी जानते हैं, लेकिन ये कंफर्म है कि इस टीम के लिए कीपिंग नहीं करेंगे। इस टीम के लिए जो कंफर्म कीपर है वह है इरफान करीम, जो कि हमेशा से केन्या की विकेट कीपिंग करते आए हैं पिछले दो तीन साल से। तो इरफान करीम को कीपिंग करना चाहिए। सुखदीप एज अ प्लेयर ही खेलेंगे, बॉलिंग के चांसेस कम रहेंगे। आठ टी ट्वेंटी मैच में इनके नाम से बत्तीस रन है, लेकिन रिसेंट में इनकी केन्या की जिम्बाब्वे नेपाल के अगेंस्ट टी ट्वेंटी की सीरीज हुई थी, वहाँ पे सुखदेव सिंह से टीम ने ओपन कराया था, हालांकि ज़्यादा सफल नहीं रहे थे। लेकिन इस टीम के जो रेगुलर ओपनर हैं एलेक्स ओबांडा, वो इस, इस स्क्वाड में नहीं है इस साल, तो जाहिर सी बात है सुखदीप सिंह आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। मुझे तो एवरेज पिक लग रहे हैं, लेकिन सामने कमजोर टीम है तो आप जीएल के अंदर इनको जरूर ट्राई करिएगा, ग्रैंड लीग में शायद कुछ अच्छा कर जाए। इरफान करीम को विकेट कीपिंग सेक्शन से ले, ले लीजिएगा, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी करेंगे। तैंतीस टी ट्वेंटी मैच के अंदर सात सौ पाँच रन इनके नाम, अट्ठाईस की ओर से काफ़ी टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, कभी भी लंबी इनिंग खेल सकते हैं, तो ये आपकी टीम में होना चाहिए यदि आप किसी बल्लेबाज को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहो।
तो इरफान करीम को बेशक ट्राई कर सकते हो, अच्छे बल्लेबाज हैं। राकेश पटेल की बात करें, right hand batsman off break bowler, बीस का ही एवरेज है, इकतालीस मैच के अंदर छः सौ इक्कीस रन है, लेकिन बारह विकेट भी हैं। पार्ट टाइम कोई टीम एज मतलब ऑलराउंडर भी खेल लेते हैं, लेकिन ठीक ठाक से एवरेज मुझे ऑलराउंडर लगे, एज अ प्लेयर ही रखिए क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। हालांकि बॉलिंग के चांसेस कम रहेंगे, लेकिन बैटिंग जरूर करते हुए नजर आएंगे टू डाउन के आसपास। तो एज अ प्लेयर ट्राई करिए, सीबीसी मत बनाइए। सचिन बुडिया की बात करें, ये भी नौ मैच में तैंतालीस रन एक विकेट, ये भी एवरेज ऑलराउंडर, आप इनको आसानी से छोड़ सकते हो, मतलब एवरेज बैट्समैन भी आप कह सकते हो क्योंकि बॉलिंग के चांसेस बहुत कम रहते हैं। ननमिया उदियाम्बो की बात करें, चालीस मैच के अंदर तीस विकेट इनके नाम है। ये आपको दो से तीन ओवर के आसपास ये भी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, थोड़ा सा हिटिंग करते हैं तो ठीक ठाक से पिक रहेंगे, आप इनको ट्राई कर सकते हो। सैम नगोची चार ओवर पूरे डालेंगे, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स है, विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर हैं, थोड़ा सा बल्ला भी चला लेते हैं। देखेंगे छियालीस मैचेस के अंदर तिरपन विकेट इनके नाम है, ये चार ओवर पूरा डालेंगे तो सैम नगोची को जरूर लीजिएगा। नीचे चलेंगे तो दोस्तों नेशनल नेल्सन अधियाम्बो दिखेंगे, छब्बीस मैच में ग्यारह विकेट इन्होंने भी चटकाए हुए हैं। तो ये यहाँ पे नेल्सन अधियाम्बो हो गए और यहाँ से ननमिया अधियाम्बो हो गए, ये दोनों के बीच लगभग चार ओवर डिवाइड रहते हैं, तो दो दो ओवर के आसपास करते हुए दिखेंगे। इमैनुअल बुंदी आपको तीन तीन ओवर के आसपास ये भी करते हुए दिखेंगे, पंद्रह गेम के अंदर सत्रह विकेट इनके नाम भी है, ये भी मीडियम पेस बॉलर, तो इनको भी ले लीजिएगा। ओटिनो ये भी अच्छी एक्सपीरियंस बॉलर है, काफ़ी टाइम से भी खेल रहे हैं, अट्ठाईस मैच में सत्ताईस विकेट है। और ब्रज पटेल जो लेग स्पिनर है, इस समय कहर ढाल के रखा है, पिछले एक आध साल से केन्या की बॉलिंग को एक अच्छे लेवल पे ले गए हैं ब्रज पटेल। तेरह मैच के अंदर बाईस विकेट है, चार ओवर इनका लगभग कंफर्म रहेगा, दो दो तीन बॉलर्स का लगभग कंफर्म रहेगा, स्पेशली सैम नगोची और यहाँ से ब्रज पटेल का, इनका तो किसी भी कंडीशन में नहीं ओवर करते। और यहाँ पे लगभग इमानुअल बंदी भी अच्छा खासा ओवर करके जाते हैं, बाकी के बॉलर्स का थोड़ा बहुत कटता रहता है। यहाँ से कॉलिंस ओबिया भी हैं, इस टीम को बॉलिंग ऑप्शन अच्छे खासे हैं ना, इसलिए सबके ओवर थोड़ा सा कट होते रहते हैं। तो दोस्तों आपके सामने केन्या का परफॉर्मेंस है, expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए मैं टीम में दिखा देता हूँ, लेकिन उससे पहले बता दूँ जो फाइनल टीम आपको दिया जाएगा, फाइनल अपडेट मिलेगा वो टेलीग्राम पे मिलेगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएँ। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देखते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं टीम की, तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं जा रहा हूँ इरफान करीम के साथ। बैटिंग सेक्शन दोस्तों मैंने कॉलिंस ओबियो को अपनी टीम में लिया हुआ है, राकेश पटेल मेरे पास हैं, यहाँ से मैंने जी कंसुंखो को लिया हुआ है, यहाँ से माइकल चोम्बा हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों ननेमिया ओधियम्बो हैं और यहाँ से मैंने शमी सोहेल को लिया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन दोस्तों सैम नगोची हैं, डैनियल जकील हैं, ब्रज पटेल हैं और ऐसे मोरजम्बे को लिया हुआ है। कैप्टनसी की दोस्तों बात करें तो कॉलिंस ओबिया हमारे कैप्टन है, ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे, प्लस दो तीन ओवर की बॉलिंग डाल सकते हैं, इसलिए मैंने इनको कैप्टन करा हुआ है। वाइस कैप्टन दोस्तों समी सोहेल हैं, कमजोर टीम के ऑलराउंडर जरूर हैं, लेकिन ये चार ओवर की पूरी बॉलिंग करते हैं, प्लस वन डाउन बैटिंग करते हैं, इसलिए पॉइंट देने के अच्छे खासे चांसेस हैं, इसलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन करा हुआ है। थोड़ा सा मतलब आप चाहो तो रिवर्स भी कर सकते हो, वो रिवर्स में भी अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे, थोड़ा सा रिस्क जरूर रहेगा, लेकिन आप सीबीसी रिवर्स भी कर सकते हो। अब दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के इन दोनों के अलावा स्मॉल लीग पे जो आपके पास ऑप्शन बचते हैं बनाने के, तो यदि आप विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर्स को बनाना चाहो तो ब्रज पटेल और यहाँ सैम नगोची दोनों चार चार ओवर कंफर्म करेंगे तो आप इन दोनों को सीबीसी ग्रुप में जरूर देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यदि आप बैट्समैन को बनाना चाहो तो इरफान करीम से बेहतर बल्लेबाज शायद दोनों टीम में आपको ना मिले, इतने टेक्निकल स्ट्रॉन्ग बैट्समैन हैं, बैट फर्स्ट में आप इरफान करीम को भी सीबीसी कर सकते हो। बाकी दोस्तों अभी के लिए यही टीम है, अभी के लिए मैं भी अपनी इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वाला हूँ, लेकिन दोस्तों मतलब फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि आफ्टर टॉस में थोड़ा बहुत चेंजेस भी हो सकते हैं टॉस के अकॉर्डिंग।
तो जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो यदि अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो तुरंत जुड़ जाएं। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगा, क्लिक करके आपने तुरंत टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है लास्ट मैच अपडेट और फाइनल टीम के लिए। दोस्तों बैटिंग सेक्शन में दो आर पटेल नाम के प्लेयर हैं केन्या के पास, तो राकेश पटेल को मैंने लिया हुआ है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, राकेश पटेल इनका पूरा नाम है। तो बस फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन फर्स्ट कमेंट में लिंक है, मिलते हैं टेलीग्राम में। वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।